हेलो फेंट्स वेलकुम टू माई योटूब चैनल और लाइन लाइन वेबसाइट दोस्तों आज मनों बात करेंगे परामांट टीपे के बारे में दोस्तों सबोस्थ आपने कोई भी एंसुरेंस लिया हो जो कि अंटरगर टीपे के आता है तो दोस्तों उसमें आप अपना क् यह सभी फंक्शन जो होते हैं दोस्तों आपको इस पैरामांट टीपे से मिल जाते हैं तो दोस्तों आपको गूगल पर टाइम करेंना है डाइमां टीपी डाट कम और आप देखोगे तो आपको इस्था से पेज यह खुलेगा जहाँ आप दिसकते हो यह आप व्यूव क्लीव स्टेटर्स पॉलिस्य क्लीव स्टेटर्स व्यूव एकार्ड ऑस्पिटल नेटवर्क डॉनलोड फॉर्म्स मोबाइल साब यह सभी एक पर आपको साइट को उपन करना है परमाउंट TPA कि जब आप खोलोगी तो परमाउंट TPA की साइट कुछ इस तरह से खुलेगी जहां पर आप देसकते हो कि यहां पर आपका यह क्यारा परामांट हेल्फ सर्वेसेस एंड इंसुरेंस टीप प्रावे डिम्टेप और जिसमें आपको हेल्प लाइन नमबर हैड ऑफिस इमेल यह मिल ला है और दोस्तों आप यहां पर उसके कुछ स्लाइड लो हैं आप उनको कि देख सकते हूं के इसके त्यापा चयारे यह पिछल मांकर इंस्वरेंस की अचिविपमेंट यह हमारे दिये में आप तो कि यह सकते आप है जो दोस्तों इसको आपको कि क्या करना है आप यहां पर जिसकते हो कि कि यहां पर option आरहा view claim status view claim status पर टिक करोगे तो आप कुछ इस तरह से पेज़ खुल लेगा आप यहां पर लिखा है view claim status यहां पर insurance company बुछ रहा है आप इंसुरेंस कंपनी है आपकी कौन सी insurance company है तो जिस आपका बुझा पर आप इसको कर सकते हो सब्सक्राइब पॉलिषी टाइप पर कैसी है आप ऊसको कर सकते हैं है और यहां पर पॉलिषी नमबर टाइप करके आप आप policy and claim status को यहाँ पर चेक कर सकते हैं दोस्तों आप यहाँ जा सकते हैं यहाँ यहाँ यूटिलिटी में आप यहाँ लिखा हुआ है utility policy and claim status तो यहाँ पर जाना है policy and state policy and claim status पर तो आपको यह function यहाँ मिलेगा और यहाँ दोस्तों और बहुत ही काफी यूश्फिल वेबसाइटेस में आप यहाँ देसकते हो कि claim benefit यहाँ देसकते हो है आपको benefit solution benefit solution यहाँ देसकते हैं आपको claim procedure की information मिलती है policy information है standard guide book है और frequently asked questions यहाँ से भी आप काफी helpful information को achieve कर सकते हैं जासे लिखा claim procedure आपको टिक करोगे तो आप है तो कि claim procedure लिखिया रहा है कि cashless and repressment तो how to obtain cashless facility cashless facilities के लिए क्या है यहाँ पर तेकिए आप देसकते हैं आप लिखा हुआ है important we request all members who want to available cashless benefit to currently call up our helpline number यह call center and confirm their policy service status and hospital network status अब यसे तो यहाँ पर फिर्स्ट यहाँ लिखे हैं 16 points लिखे हैं ensured has to arrange for the admission request note to be sent across the across from the respective network hospital to paramount तो यहाँ पर लेना पोड़ेगा जो network hospital से वो attach है paramount services से admission request note is available on admission counter of the natural hospital और दोस्तो दा admission request note is to filled by the treating doctor with us with his signature and stamped by the hospital और दोस्तो आप मैं लिखा है साफ साफ सा 4th point पर कि it is made in treat for ensure to mention the PHS ID on the request for the proper identification verification and further processing in case of corporate employees group name and apply code to should be specified तो दोस्तो आपको इस इस steps को फोलो करना है और किसके लिए दोस्तों how to obtain cashless facility के लिए और दोस्तो network hospitals होते हैं और what to do in emergency में कांडिशन करनी है वो लिखिवे network hospitals के बारे में लिखा है non network hospitals के बारे में क्या steps है in the hospitals at the time of discharge procedure of reimbursement cases दोस्तों आप लिखे हैं आप प्रसीजर आप रिप्रेश्मेंट केसे में documents that you need to submit hospitalization replacement claims यह दोस्तों इस तरह से आप काफी important information जो होते हैं आपको जो कि आपको insurance claim करने में काफी मदद मिलेगी तो दोस्तों मैंने बताए आपको दोस्तों पर बार्मांट TPA के साइट पर जाना हो पर आपको अगर आपको claim status चेक करना तो policy and claim status पर जाएंगे जहां पर claim procedure, policy information, standard guidebook और frequently asked questions दोस्तों कोफी questions होते हैं मारे मारे माइंड वे जो कि यहां पर आपके यहां पर दिये वे हैं जो होते हैं हम लोग को cashless facility यूज करते हैं तो हमें यह steps को क्या करना पड़ेगा यह follow करना पड़ेगा तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि पहला मांट TPA की website के बारे में किस तरह से useful है और कितना अच्छी service है आप देख सकते हैं और किस तरह से क्या क्या सब्सक्राइब फॉलो करने पड़ते हैं स्ट्रेंस के लिए वह भी आपको मैंने बताया है हाव तो अफिन cashless facility थैंक्स पर वचिंग और शेरिंग